तीन दिन पहले गलवान को लेकर सरकार पर निशाना साधने वाले राहुल गांधी को आज अपने शब्द वापस लेने पड़े हैं। गलवान घाटी में भारतीय तिरंगे के साथ सेना की तस्वीर सामने आने के बाद कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और सांसद राहुल गांधी ने खुशी का इजहार किया है। उन्होंने ट्विटर पर लिखा है, भारत की पवित्र भूमि पर हमारा तिरंगा ही फहराता अच्छा लगता है। आपको बता दें कि इससे पहले राहुल ने चीन की तरफ से जारी प्रोपेगेंडा वीडियो सामने आने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ललकारा था। उन्होंने 2 जनवरी को प्रधानमंत्री से चुप्पी तोड़ने की चुनौती दी थी, यानी कि चीन के मुद्दे पर राहुल को तीन दिनों में ही मिजाज बदलना पड़ा है। फिलहाल आपको हम ये तस्वीर भी दिखा रहे हैं जो सांसद राहुल गांधी ने ट्विटर पर शेयर की है और इस तस्वीर के साथ उन्होंने कैप्शन दिया है कि भारत की पवित्र भूमि पर हमारा तिरंगा लहराता ही अच्छा लगता है। तो बता दें, लगातार राहुल गांधी हमलावर रहते हैं, लेकिन कुछ ही दिनों के अंतराल में उन्होंने अपने मिजाज बदले हैं। तीन दिन में ही राहुल गांधी के बोल बदले हैं। ये तस्वीर शेयर कर उन्होंने जो ट्वीट किया है, जो कैप्शन डाला है, उससे साफ दिख रहा है। और इसी पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारी सहयोगी ममता चतुर्वेदी लाइव जुड़ गई हैं। ममता, राहुल गांधी के अचानक बोल बदल गए, उन्होंने जो तस्वीर शेयर की है वाकई में वो तस्वीर देखकर बड़ा ही गौरवान्वित सा लग रहा है, लेकिन कुछ ही दिनों में बोल बदल गए। क्या कुछ अधिक जानकारी है?
जी बिल्कुल, देखिए राहुल गांधी ने एक तस्वीर ट्वीट की तिरंगा गलवान घाटी का और ये लिखा कि तिरंगा ही अच्छा लगता है।
जी।
इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं राहुल गांधी और पूरी कांग्रेस पार्टी पर हमलावर है और बीजेपी का साफ तौर पर यह आरोप है कि कांग्रेस पार्टी लगातार झूठे प्रोपोगंडा देश में फैलाने की कोशिश करती है, भ्रम फैलाने की कोशिश करती है।
हम्म।
हालांकि इससे पहले राहुल गांधी ने गलवान घाटी में चीनी सैनिकों की एंट्री को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया था और उन्होंने कहा था कि भारत सरकार, वर्तमान में जो मोदी सरकार है, वो देश की सीमाओं को सुरक्षित रखने में कामयाब नहीं है और इसके अलावा लगातार केंद्र सरकार सही आंकड़े भी प्रस्तुत देश की जनता के सामने नहीं कर रही है।
हम्म।
तो लगातार कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी समेत तमाम लोग केंद्र सरकार पर हमलावर थे, लेकिन अब जिस तरीके से राहुल गांधी ने तस्वीर ट्वीट की है और लिखा है तिरंगा ही यहाँ पर अच्छा लगता है, तो कहीं ना कहीं अब बीजेपी हमलावर हो गई है और लगातार ये सवाल पूछ रही है कि अब राहुल गांधी को इन तस्वीरों के साथ जो उन्होंने ट्वीट किया है इस पर पूरा जवाब देना चाहिए और इसके अलावा उनको माफी भी मांगनी चाहिए कि देश में भ्रम फैलाने की लगातार कांग्रेस पार्टी कोशिश करती है, वो कोशिश बंद करे और देश की जनता से माफी मांगे।
हम्म। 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 चलिए ममता, आप बने रहिए हमारे साथ, आपसे आगे भी जानकारी लेंगे।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
डाउनलोड कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।